जहाँ मिले देखते ही तोड़ लेना यह फूल मात्र 24 घंटे में बदल देगी आपकी दुनिया। वीडियो को ध्यान से देखना। सर्वप्रथम इस पौधे को देख करके पहचान लीजिए, इसके पत्ते कुछ इस प्रकार से होते हैं। इस प्रकार के इसके फूल होते हैं तो इस पौधे को गुड़हल के नाम से जानते हैं। ये लाल कलर की गुड़हल है। इसके तीन प्रजाति आती हैं, एक वाइट कलर की होती है और एक रेड कलर की और एक पिंक कलर की होती है। ये तीन प्रजाति इसकी खासकर ज़्यादा महत्व होती है। ये आयुर्वेद में और जो हम धार्मिक महत्व जो होते हैं इसके बहुत ही महत्वपूर्ण होते हैं, इसमें इसका प्रयोग होता है। तो चलिए हम आपको इसका विभिन्न प्रकार के चमत्कारिक लाभ की ओर चलते हैं। सर्वप्रथम तो इस पौधे का नाम जान गए हैं कि इसे गुड़हल के नाम से जानते हैं। इसे अंग्रेजी में हिबिस्कस कहते हैं। देखिए ये पौधे आपके घरों के आसपास में बहुत ही आसानी से देखने को मिल जाते होंगे। अब जहाँ पर रहते होंगे आप, जहाँ पर बहुत से लोग गमलों में, बहुत से लोग अपने बगीचों में इसे शोभा के लिए लगाते हैं, बहुत से लोग गार्डन में इसे लगाते हैं। आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि पौधे को आपके यहाँ किस नाम से जाना जाता है। आइए आप लोगों को इसका कुछ आयुर्वेदिक लाभ बताऊंगा। सर्वप्रथम जानते हैं कि जो गुड़हल के नाम के पौधे हैं, इस पौधे को लगाने से क्या होता है। चलिए आप लोगों को इसका धार्मिक महत्व बताऊंगा कि इसका आयुर्वेदिक प्रयोग बताऊंगा, फिर इसका विभिन्न प्रकार के चमत्कारिक प्रयोग बताऊंगा। सभी दर्शकों से प्रार्थना करना चाहूँगा, कमेंट बॉक्स में अभी तक आपने ओम नमः शिवाय नहीं लिखे तो ओम नमः शिवाय जरूर लिख दीजिए और वीडियो को लाइक करके सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। ऐसा माना जाता है कि ये पौधा जहाँ पर लगाया जाता है वहाँ पर पॉजिटिव एनर्जी का संचार करता है। जो नेगेटिव एनर्जी होती है उसे यह खत्म करने का काम करती है। घर में इस पौधे को लगाना बहुत ही शुभ माना जाता है। जिन लोगों की कुंडली में सूर्यदेव का प्रभाव अच्छा नहीं है, ध्यान से सुनिएगा, जिन लोगों की कुंडली में सूर्यदेव का प्रभाव अच्छा नहीं है उन्हें अपने घर में इस पौधे को जरूर लगाना चाहिए। सूर्य कमजोर होने के कारण व्यक्ति डरपोक हो जाते हैं, व्यक्ति के अंदर से साहस खत्म हो जाता है, व्यक्ति को कार्यों में सफलता नहीं मिलती, व्यक्ति को मान हानि, धन हानि एवं चर्म रोग से संबंधित बीमारी आती है। तो इस प्रकार के कुछ लक्षण हैं। इस लक्षण को आप समझ सकते हैं कि आपको भी अगर सूर्य दोष लगा है तो यह पौधा अपने घर में लगा सकते हैं। ये भी माना जाता है कि कुंडली में मंगल दोष होते हैं, फिर भी ये पौधे घर में लगाते हैं तो आपके मंगल दोष दूर होते हैं। मैं आप लोगों को विभिन्न प्रकार की जानकारी बताऊंगा, वीडियो में कंटिन्यू बने रहिएगा, इस प्रकार की जानकारी बताऊंगा।
आधे बीच में वीडियो को मत छोड़कर जाना का अगर इस वीडियो को मिस कर दिए तो सारे ज़िंदगी आपको पछताना पड़ेगा, क्योंकि कोई भी जानकारी होती है वो व्यर्थ नहीं जाती है, इसलिए जानकारी को पूरा हमेशा सुनिएगा। तो चलिए जानते हैं कि आयुर्वेद के इसका कौन कौन से हिस्से का प्रयोग होता है, कौन सी बीमारी में। सर्वप्रथम जानते हैं पेट दर्द दूर करने के लिए ऐसा माना जाता है कि इसकी पत्ती को उबाल करके, ध्यान से सुनना, इसकी पत्ती को उबाल करके चाय की तरह पीने से आपके पेट में हो रहे अचानक से पेट दर्द में होने वाले दर्द जो होते हैं वो समाप्त हो जाते हैं, ऐसा आयुर्वेद में लिखा है। ये भी माना जाता है कि ये यानी कि ये रामबाण का काम करता है, ये दवा ये बहुत ही, ये पथरी में रामबाण का काम करती है। आप काफ़ी लंबे समय से पथरी के लिए यानी कि दवा खा रहे हैं, लेकिन आपकी पथरी बीमारी किसी भी प्रकार की पथरी है, कोई भी जड़ से समाप्त करने का ये काम करती है। ये पथरी को तोड़कर यानी तोड़ने का काम करती है। इसके पत्तियों को पाउडर जो आते हैं मार्केट में मिल जाएंगे, वहाँ से ले आकर के भी इसका सेवन कर सकते हैं। ये आयरन को भी दूर करता है, यानी कि ये वजन घटाने का भी काम करता है। चलिए अब आपको इसके धार्मिक महत्व बताते हैं। तो माता लक्ष्मी जी और माँ दुर्गा ये दोनों को गुड़हल का पुष्प बहुत प्रिय है और साथ ही साथ भगवान हनुमान जी महाराज को भी ये गुड़हल का पुष्प बहुत प्रिय है, क्योंकि रेड कलर होने के कारण रेड कलर के जितने भी पुष्प होंगे माँ दुर्गा को, माँ लक्ष्मी जी को समर्पित होते हैं। तो विशेष मनोकामनाओं के लिए इसके फूल को चढ़ाया जाता है। आपको धन चाहिए तो इसे माँ लक्ष्मी जी को चढ़ाएं। अगर किसी को मंगल दोष लगा है तो मंगल ग्रह का रंग लाल होता है। जिस व्यक्ति की कुंडली में मंगल दोष है, विवाह में देरी हो रही है, इसके अलावा मंगल दोष के कारण जातक के साथ अगर दुर्घटना की संभावना बढ़ जाती है, रक्त संबंधी कोई बीमारी, चर्म रोग संबंधित कोई बीमारी या फिर शादी के बाद आपके पार्टनर से मनमुटाव बन गए। हमारे धर्मशास्त्र कहते हैं कि मंगल दोष के कारण आप अगर आपके जीवन में कुंडली में अगर मांगलिक है तो उसकी समस्याओं का सामना करना पड़ेगा। तो एक काम जरूर करना, मंगल को आप बलवान करने के लिए, आपको मंगल दोष को दूर करने के लिए गुड़हल के पुष्प के पौधे आप अपने घर में जरूर लगाइए। और गुड़हल के पुष्प केवल आप नित्य यानी कि नित्य ज़्यादा मत कीजिए, कम से कम तीन महीने तक एक पुष्प हनुमान जी महाराज को नित्य श्री राम जी का ध्यान करते हुए एक ही पुष्प तीन महीने तक चढ़ा दे। देखें कैसे मंगल दोष मंगल दोष का नामो निशान तक मिट जाता है। क्योंकि मंगल दोष लगाने के कारण व्यक्ति की आध्यात्मिक उन्नति नहीं मिल पाती, नहीं हो पाती। खासकर मंगल दोष जिन्हें लगता है उन्हें वैवाहिक जीवन में यानी खुद परेशानी आती है।
या फिर जिनके विवाह नहीं होते या आपके विवाह में विलंब हो रहे हैं तो आपको परेशानी नहीं होना। गुड़हल के पौधे को अपने घर में लगाइए, एक पुष्प प्रतिदिन आप हनुमान जी महाराज को चढ़ा सकते हैं। देखिए, हनुमान जी महाराज को स्त्री को छूना नहीं, इसे स्पर्श करना वर्जित है, लेकिन हनुमान जी महाराज की आप पूजा कर सकते हैं, उन्हें आप दूर से ये पुष्प चढ़ा सकते हैं। यदि पाँच पुष्प चढ़ाते हैं तो अति उत्तम है। ये उपाय कोई भी कर सकता है। मंगल दोष लगा हुआ दूर हो जाएगा और ये उपाय करने के बाद हनुमान जी महाराज की कृपा प्राप्त हो जाएगी। यदि धन का भाव हो, लक्ष्मी आपसे रूठ गई हो तो लगातार तीन शुक्रवार आपको पाँच पुष्प माँ लक्ष्मी को चढ़ा दे, फिर देखें कैसे चमत्कार होता है। यानी माता लक्ष्मी जी को आकर्षित करने के लिए, धन को दूर करने के लिए, जो धन की समस्याएँ हैं उसे दूर करने के लिए अक्सर आपकी नौकरी छूट जाती है, बिज़नेस व्यापार तेज़ी से नहीं चलता, काम तो करते हैं लगातार लेकिन सफलता नहीं मिल पाती। तो एक काम करिएगा, आप क्या करें, जहाँ मिल जाए आपको, यानी कि ये गुड़हल का पुष्प, तुरंत इसे तोड़ लेना शुक्रवार के दिन। तोड़ करके इसे पाँच पुष्प तोड़ ले और इसे ले आकर माता लक्ष्मी के चरणों के पास रख दें और फिर आप पूजा पाठ करें, माँ लक्ष्मी का स्मरण करें, फिर इसे आप लाल कपड़े में बांधकर इस गुड़हल के पुष्प को अपने धन के स्थान पर रख दें। 24 घंटे में बदल देगी आपकी दुनिया, 24 घंटे में चमत्कार देखने को मिलेगा। जी हाँ दोस्तों, 24 घंटे में ही आपकी दुनिया बदल जाएगी। माँ दुर्गा को बहुत प्रिय है यह पुष्प। माँ दुर्गा को नवरात्रि के समय जिस इसे जरूर आप चढ़ाया करें। नवरात्रि के नौ दिन लगातार माँ दुर्गा को अगर आप ये गुड़हल का पुष्प चढ़ाते हैं तो 24 घंटे के अंदर आपकी दुनिया बदल देगी। 24 घंटे के अंदर आपके जीवन में एक नयापन देखने को मिलेगा, खुशहाल जीवन जिएंगे, जीवन में लाभ मिलेगा, कार्य में प्रसिद्धि प्राप्त होगी, हर कार्य में आपको लाभ होगा। जो कार्य अधूरे थे, पेंडिंग थे, उन्हें पूरा करेंगे, धन संपत्ति में लाभ होगा, कार्य में प्रसिद्धि प्राप्त होगी। लगातार आमदनी बढ़ने से मन काफ़ी प्रसन्न रहेगा और कुछ महत्वपूर्ण अवसर प्राप्त होंगे। साथ ही साथ धन व्यापार तेजी से बढ़ेगा, कार्य में प्रसिद्धि प्राप्त होगी, हर कार्य आसानी से पूरा होगा। तो ये आप गुड़हल का पुष्प जरूर लगाइए, इससे आपको विशेष लाभ होगा। दोस्तों, ये खास जानकारी अगर आपको पसंद आई हो तो कमेंट में ज़रूर लिखेगा। जय माँ लक्ष्मी, आपका स्वागत है हमारे घर में। और दोस्तों, इसे आप लाइक ज़रूर करिएगा क्योंकि एक लाइक तो बनता है ऐसी खास जानकारी के लिए। और इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए दोस्तों के बीच और चैनल से जुड़ने के लिए सब्सक्राइब भी ज़रूर कर सकते हैं। जय माँ लक्ष्मी, जय माँ दुर्गे।